नमस्कार दोस्तों, फिर एक बार REALNETWORK आपके सामने। समाज के अंदर जो कई जात की बीमारियां होती है, उस बीमारियों को दूर करने के लिए और उन बीमारियों से बचने के लिए क्या करना चाहिए और हमें संपूर्ण स्वस्थ रह के अगर जीवन गुजारना है, क्योंकि बीमारी ऐसी चीज़ है जो हमारा जीवन एकदम नाकाम कर देती है, हमें बहुत परेशान कर देती है। तो ऐसी जो बड़ी बड़ी बीमारियां हैं, छोटी मोटी बीमारियां हैं, कैसी भी बीमारी हो, लेकिन अगर जीवन में आए तो उससे हम बहुत परेशान हो जाते हैं। तो हर बार ये REALNETWORK अपना एक प्रयास में रहता है कि समाज के अंदर जो ऐसे रोग है, ऐसी जो बीमारियां हैं, उसको दूर करने के लिए बड़े-बड़े डॉक्टर जो हमारे SURAT के बड़े बड़े से बड़े डॉक्टर होते हैं, इनको यहाँ हम स्टूडियो में बुलाते हैं और उन बीमारियों का इलाज कैसे किया जाए, उन बीमारियों से कैसे बचा जाए और हम अपना जीवन स्वस्थमय जीवन कैसे बनाए, इसके लिए हम यहाँ बात करते हैं। ऐसी ही बीमारी की जो बात होती है बार बार, लेकिन आज कुछ ऐसी बीमारी भी है और अलग से बीमारी से ज़्यादा हमारी हमारी सुंदरता की एक बात लेके आज हम आपके सामने आए हैं। आज हमारे स्टूडियो में उपस्थित है आप सब लोगों से बातें करने के लिए, आप सबसे हमारी बातें शेयर करने के लिए जो डॉक्टर आए हैं वो SURAT शहर के मशहूर डॉक्टर है, प्लास्टिक सर्जन है, एमसीएच किया हुआ है, जो एमबीबीएस करने के बाद जो सर्जरी एमएस करते हैं और एमएस के बाद जो सुपर स्पेशलिटी करते हैं वो एमसीएच कहलाता है। ऐसा ही जो प्लास्टिक सर्जन की एमसीएच की डिग्री जिन-, जिन्होंने प्राप्त की है, ऐसे डॉक्टर सिद्धार्थ भाई सखिया आज हमारे स्टूडियो में उपस्थित हुए। बहुत बहुत स्वागत है सिद्धार्थ भाई आपका हमारे स्टूडियो के अंदर।
नमस्कार।
दोस्तों, आपको जान के हैरानी होगी कि यह प्लास्टिक सर्जन क्या होता है। क्या यह सर्जन प्लास्टिक का इस्तेमाल करता है इसलिए प्लास्टिक का सर्जन कहलाता है? नहीं दोस्तों, आज, आज पढ़े लिखे लोग तो बहुत समाज में हो गए, हमारे बच्चे भी आज इतना ज़्यादा एजुकेशन लेने लगे हैं कि आज सबको मालूम हो गया है कि प्लास्टिक सर्जन क्या है। तो ये प्लास्टिक जो सर्जन है इनसे आज हमको जानना है, क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि जो हमारे मन में प्लास्टिक सर्जरी के बारे में जो बातें होती है ना, उसमें गलत गलत फहमियाँ ज़्यादा होती है। हम, हम कुछ बुरी बातें इसके अंदर सोचते भी रहते हैं लेकिन सही नहीं जानते हैं। तो ऐसी सही बातें कहने के लिए आज हमने हमारे स्टूडियो में सिद्धार्थ भाई को बुलाया है। सखिया साहब हमारे शहर के जाने माने प्लास्टिक सर्जन भी है। स्पार्कल हॉस्पिटल जो सीमाड़ा नाका पे आई हुई है, वराछा रोड पे सीमाड़ा नाका पे जो स्पार्कल हॉस्पिटल आई है, वहाँ के डायरेक्टर है, वो भी प्लास्टिक सर्जन है सखिया साहब। और उनकी अपनी खुद की एक अस्पताल है जो ओपीडी वहाँ चलाते हैं, वो पिपलोद में है। पिपलोद में सेलेब्री एस्थेटिक्स करके जो बिल्डिंग है, वो सेलेब्री एस्थेटिक्स के अंदर अपनी खुद की भी ओपीडी वहाँ चलाते हैं, सुबह 11 से 1 बजे और शाम को 5 से 7 के अंदर।
और Surat की कहीं जानी मानी अस्पताल के अंदर वो जैसे ही उसको कॉल आता है तो वो जाते भी रहते हैं। ऐसे प्लास्टिक सर्जन आज जब हमारे बीच में आए हैं तो साहब हम जानते हैं कि कई लोग अपनी सुंदरता के लिए भी बहुत परेशान हैं, कई लोग ऐसे जैसे बीमारी के अंदर जल जाते हैं या तो कोई इंजरी हो जाती है, बदन में बड़े बड़े गड्ढे पड़ जाते हैं, तो अपने शरीर की जो जो खूबसूरती है उसके लिए बहुत कॉन्शियस रहते हैं और उनके लिए आज आप यहाँ आए हैं तो हमें बहुत सारी बातें जानने की मिलेगी। तो आइए साहब शुरू करते हैं आज का कार्यक्रम। तो सबसे पहले हमको जानना है साहब कि ये प्लास्टिक सर्जरी क्या होती है, तो सखिया साहब हमको बताएंगे।
जी, प्लास्टिक सर्जरी के बारे में लोगों को काफ़ी गलतफहमियाँ रहती है। लोगों को पता है कि मुझे दिमाग जब आ, सिर पे चोट लगे तो मुझे न्यूरोसर्जन के पास जाना चाहिए, मुझे कुछ कैंसर की बीमारी है तो कैंसर सर्जन के पास जाना चाहिए, लेकिन प्लास्टिक सर्जन के पास कब जाना चाहिए और वो क्या-क्या चीज़ें कर सकते हैं, ये चीज़ें काफ़ी लोगों को पता नहीं होता है।
हम्म हम्म
तो लोगों को ये पता है कि आ, किसी का चेहरा बदलना है तो वो प्लास्टिक सर्जरी से कर सकते हैं, लेकिन लेकिन ये एक उनका एक पार्ट है।
हाँ, बस इतना पता है। हाँ हाँ हाँ।
उसके अलावा प्लास्टिक सर्जरी है वो अपने बॉडी के सिर से लेके बालों से लेके पैर के नाखून तक बाहर के जो जो अपने बॉडी पार्ट्स है वो सारे पार्ट्स के लिए इस्तेमाल की जाती है।
अच्छा अच्छा। हम्म
इसमें आ, अपने बॉडी में दो तरह के प्रॉब्लम ये अलग अलग बाहर के पार्ट्स में आते हैं। कुछ प्रॉब्लम्स होते हैं जो शेप के रिलेटेड प्रॉब्लम्स रहते हैं और कुछ प्रॉब्लम्स है जो फंक्शन या उसके कार्य के रिलेटेड प्रॉब्लम्स रहते हैं।
हम्म हम्म हम्म
तो उसमें जो अपने बॉडी पार्ट्स के में जो फंक्शनल प्रॉब्लम्स है उसके लिए जो प्लास्टिक सर्जरी होती है उसको री, हम रिकंस्ट्रक्टिव प्लास्टिक सर्जरी कहते हैं। और जो शेप के रिलेटेड जो भी इंप्रूवमेंट के लिए जो प्लास्टिक सर्जरी की जाती है उसको हम कॉस्मेटिक प्लास्टिक सर्जरी से जानते हैं। और ये जो रिकंस्ट्रक्टिव प्लास्टिक सर्जरी है उसमें भी अलग अलग चार तरह की कैटेगरी की सर्जरीज आती है। इसमें एक प्रकार है वो बर्न सर्जरी है, दूसरा प्रकार है वो रिकंस्ट्रक्टिव माइक्रोवास्कुलर सर्जरी है, तीसरा प्रकार है वो हैंड सर्जरी है और चौथा प्रकार है वो मैक्सिलोफेशियल सर्जरी है।
बहुत ही सफाई से साहब आपने समझाया है कि जो प्लास्टिक सर्जरी है वो सिर्फ ही सिर्फ चेहरा बदलने के लिए नहीं है। हमारे मन में एक बात यही रहती है कि जो प्लास्टिक सर्जन क्या करता है तो क्या आदमी को बदल देता है, लेकिन आदमी को बदलने की बात नहीं है। हम जैसे थे वैसे ही रहना है। अगर हम जैसे थे बहुत खूबसूरत थे और उसमें से कुछ बहुत हम इसमें से बिगड़े हैं या तो हमारा चेहरा कुछ बिगड़ा हुआ है तो उसको फिर से वही चेहरा लाने का काम करते हैं। लेकिन ऐसा नहीं है कि एक चेहरे को निकाल के दूसरा चेहरा बनाना है तो उसी को प्लास्टिक सर्जरी करते।
उसमें जो जितने जितने भी टाइप्स है, जितने भी उसके प्रकार है, वो भी साहब ने हमको बताए। साहब आपने सबसे पहले बताया कि बर्न्स के अंदर ये जो प्लास्टिक सर्जरी उसमें उपयोग में आती है, लेकिन मुझे दो सवाल सर आपसे है कि ये जो बर्न्स होता है ना, बर्न्स जल जाना, या तो गर्म पानी, गर्म तेल, या तो किस कहीं आग लगती है और आदमी जल जाता है, तो पहले तो आपसे ये जानना है, क्योंकि आप बर्न्स के भी मास्टर है, तो बर्न्स के अंदर सबसे पहले तुरंत ही तुरंत हमको क्या करना चाहिए कि जैसे जिससे ज़्यादा फायदा हो। और बर्न्स के अंदर जो ट्रीटमेंट होती है तो ज़्यादातर लोग सर्जन के पास जाते हैं, कहीं भी अस्पताल मिल जाती है वहाँ जाते हैं, तो ठीक है कि कहीं भी प्राइमरी उसको ट्रीटमेंट मिल जाए, लेकिन जब प्लास्टिक सर्जन बर्न्स को ट्रीट करता है और अन्य कोई डॉक्टर ट्रीट करता है तो उसमें क्या तफावत रह जाता है, तो ये बात साहब हमको समझाइए।
ये आपका बहुत सही प्रश्न है, क्योंकि मैं मेरी प्रैक्टिस में देखता हूँ कि जब किसी को भी बर्न्स होता है तो घर पे बर्न्स होता है तो घर के लोग वहाँ पे कुछ टूथपेस्ट लगाते हैं, कुछ पोटेटोज लगाते हैं, कुछ ना कुछ पेस्ट लगाते हैं और फिर हॉस्पिटल पे आते हैं और फिर वो पूछते हैं कि इसमें हम क्या करेंगे।
हम्म
ऐसे जब आ, कोई भी आ, कुछ ना कुछ लगा के आता है तब उसको ट्रीट करना वो बहुत ही मुश्किल होता है। इसलिए बर्न्स होने के बाद तुरंत क्या करना चाहिए वो जानकारी बहुत ही ज़रूरी है। जब भी किसी को भी कहीं पे भी बर्न्स होता है तो सबसे पहले जो करना चाहिए वो उसके ऊपर जहाँ बर्न्स हुआ है वो पार्ट के ऊपर अपना टैप वाटर, अपने जो नल का जो पानी आता है वो पानी वहाँ पे कॉन्स्टेंटली कुछ देर तक डालते रहना चाहिए, ताकि जो जलन हुई है वो वहाँ पे उसकी इफ़ेक्ट है वो वहाँ पे रुक जाए और उसको जो डीप उसका स्प्रेड होना है, उसका प्रसार जो अंदर तक होता है वो ना हो, उसके लिए वहाँ पे कॉन्स्टेंटली 15-20 मिनट आधे घंटे तक वहाँ पे कॉन्स्टेंटली पानी डालना चाहिए। और वो पानी गर्म भी नहीं होना चाहिए, ठंडा भी नहीं होना चाहिए, जो नॉर्मल टेम्परेचर का जो पानी रहता है ये पानी वहाँ पे डालते रहना चाहिए।
अच्छा। हम्म हम्म हम्म
और ये करने के बाद उनको तुरंत हॉस्पिटल में प्लास्टिक सर्जन के पास ले जाना चाहिए।
और बहुत सही बताया सर। इसमें लोग मानते हैं कि पानी पानी से तुरंत ही ऐसे चमड़ी चमड़ी जो है जल जाती है और वहाँ पर ऐसे बड़े बड़े बबल्स हो जाते हैं, इसलिए लोग पानी नहीं डालते हैं। और कई लोग ऐसा भी कहते हैं कि ठंडा पानी ज़्यादा डालने से फ़ायदा होता है, लेकिन आज आप साहब ने सही बताया है कि जो नॉर्मल वाटर है वो हम डालेंगे जिससे फ़ायदा होगा। लेकिन सर मुझे मेरा दूसरा सवाल यह था कि बर्न्स की ट्रीटमेंट आपके पास करने से हमको क्या फ़ायदा होता है?
बर्न्स की ट्रीटमेंट है उसमें एक पार्ट है वो प्राइमरी ट्रीटमेंट है और दूसरा पार्ट है वो डेफिनेट ट्रीटमेंट्स है। जो प्राइमरी ट्रीटमेंट्स है वो शुरू में तीन से पाँच दिन जो ट्रीटमेंट रहती है वो प्राइमरी ट्रीटमेंट हम कहेंगे। और ये ट्रीटमेंट है वो बर्न्स का जो रिजल्ट है, अल्टीमेटली जो पेशेंट को जो रिजल्ट मिलता है वो रिजल्ट डिसाइड करने में ये शुरू की जो तीन से पाँच दिन की ट्रीटमेंट है वो बहुत ही इम्पोर्टेंट है। इसीलिए ये जो शुरू की ट्रीटमेंट है वो प्लास्टिक सर्जन के ऑब्जर्वेशन में होता है, तो उसमें कोई कमी नहीं रहती है। नॉर्मली ये जो ट्रीटमेंट है उसको हम सपोर्टिव ट्रीटमेंट्स भी कहते हैं कि जिसमें जलन होने के बाद अपने बॉडी में जो पानी की कमी हो जाती है तो उसके लिए बाहर से जो बोटल्स वगैरह लगा के फ्लूइड रिप्लेसमेंट करना पड़ता है, तो वो शुरू के तीन से पाँच दिन रहता है। उसके अलावा शुरू में इन्फेक्शन ना हो उसके लिए वहाँ पे क्लोज ड्रेसिंग करना बहुत ज़रूरी है।
हम्म हम्म।
काफ़ी लोगों को ये गलतफहमी होती है कि हम बर्न्स को जितना खुला छोड़ते हैं, जी वो लोग ऐसे मानते हैं, और काफ़ी लोग डॉक्टर की सलाह के बावजूद बर्न्स का एरिया है उसको खुला छोड़ देते हैं।
खुला रखेंगे तो फायदा होगा, छोड़ देते हैं।
ऐसे करने में दो प्रॉब्लम्स है। एक तो ये कि वहाँ से बाहर का इन्फेक्शन अंदर जाने के चांसेस बहुत ज़्यादा रहते हैं, और दूसरा ये प्रॉब्लम है कि उससे जो पेशेंट को कंफर्ट है वो कम हो जाता है और वो बहुत ही बर्निंग और पेन करता है।
हम्म हम्म।
इसलिए उसको प्रॉपर तरीके से ड्रेसिंग से कवर करना ये इसका सबसे बहुत इम्पोर्टेंट इनिशियल पार्ट है। उसके अलावा कुछ एंटीबायोटिक्स है जो हमें स्टार्ट करनी चाहिए जिससे वहाँ पे इन्फेक्शन ना हो, उसके लिए वो प्रिवेंशन करें। तो ये शुरू का जो पार्ट है वो इनिशियल ट्रीटमेंट है। उसके बाद में जो रहता है कि जो बर्न्स हुआ है वहाँ पे उसकी डेप्थ वो अलग-अलग डेप्थ तक बर्न्स स्प्रेड हुआ होता है, जिसमें बर्न्स है वो कम गर्मी से हुआ है, जिसमें हीट है वो कम है, तो वैसी जो जलन होती है वो सिर्फ स्किन के ऊपर के हिस्से में रुक जाती है। और जहाँ पे वो बहुत ही गर्म चीज़ें, हॉट वाटर या फ्लेम, ऐसे कुछ बर्न्स हुआ है तो उससे वो स्किन के अंदर के हिस्से तक जाता है, और कभी वो स्किन के अंदर फैट है, मसल्स है, चर्बी है, स्नायु है, वहाँ तक वो स्प्रेड हो सकता है। और उस हिसाब से उसकी अलग-अलग डिग्रीज रहती है, जिसमें हम फर्स्ट डिग्री है वो सबसे बाहर का लेयर है, जला है, उसको फर्स्ट डिग्री बर्न्स कहते हैं।
हम्म हम्म हम्म। हाँ जी।
जब उसके अंदर बीच वाला जो लेयर जब बर्न्स होता है उसको सेकंड डिग्री बर्न्स बोला जाता है। जो स्किन का तीसरा लेयर सबसे अंदर का लेयर है वो जब बर्न्स होता है उसको थर्ड डिग्री बर्न्स बोलते हैं। और स्किन के अंदर रही हुई जो फैट, चर्बी है, मसल्स है, बोन है, वहाँ तक जब जलन पहुँच पहुँच जाती है तब उसको फोर्थ डिग्री बर्न्स कहते हैं। और उसकी जो ये डेप्थ है, सीवियरिटी है, और वो कितने बॉडी पार्ट्स को, कितने बॉडी एरिया को इन्वॉल्व कर रहे हैं, उस हिसाब से उसमें आगे तीन से पाँच दिन के बाद की जो डेफिनेट ट्रीटमेंट्स है वो रहती है। जिसमें जो फर्स्ट डिग्री बर्न्स है और सुपरफिशियल सेकंड डिग्री, मतलब जो ऊपर के स्किन के सिर्फ ऊपर के हिस्से में जो बर्न्स है वो हम ड्रेसिंग से कवर करते हैं, प्रॉपर एंटीबायोटिक्स देते हैं, पेन किलर्स देते हैं, तो उसके बाद वहाँ पे नेचुरल तरीके से जो स्किन का अंदर का लेयर है वहाँ से हीलिंग होके नई स्किन ग्रो कर जाती है।
हम्म।
ये बहुत ही नेचुरल तरीके से कवर हो जाता है, जिसके लिए हमें कोई वहाँ पे सर्जरी करने की ज़रूरत नहीं रहती है।
हम्म हम्म।
सिर्फ उसको कवर करके प्रोटेक्ट करना है, इन्फेक्शन ना हो उसके लिए हमें ध्यान रखना होता है। तो ये ड्रेसिंग जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट रहता है। जब स्किन का अंदर का लेयर बर्न्स आउट बर्न्स होता है, उसमें कोई स्किन का लेयर नहीं है जहाँ से नई स्किन ग्रो हो सकती है, इसलिए ऐसे केसेस में ऊपर का जो डेड स्किन का लेयर है या तो वो निकालना पड़ता है और उसके बाद नई स्किन वहाँ पे ग्राफ्टिंग से रिप्लेसमेंट करनी पड़ती है।
हम्म। हम्म।
ऐसे करते हैं तो उसके बाद वहाँ पे जो, जो बर्न्स के बाद जो जख्म बनता है उसको हम कवर कर देते हैं और अल्टीमेटली है वो फंक्शनली वो पार्ट से वो रीयूज़ कर सकते हैं।
हम्म। जख्म भर जाता है। हम्म। बहुत ही सही बताया सर आपने। जब जल जाते हैं लोग तो उसमें भी प्लास्टिक सर्जन बहुत ही उपयोग में आते हैं और पुनः वो अपना जो स्वरूप है वो हासिल कर सकते हैं। सर आपने जो ये टाइप्स बताए थे प्लास्टिक सर्जरी के जो टाइप्स है, इसमें एक बात बताई आपने कि ये रिकंस्ट्रक्टिव माइक्रो सर्जरी जो है तो वो क्या होती है? रिकंस्ट्रक्टिव माइक्रो सर्जरी के बारे में बताइए सर।
जहाँ पे बॉडी पार्ट्स अपने सुपरफिशियल बॉडी पार्ट्स डैमेज हुए हैं और उसको वापस कार्यान्वित करना है, उसको वापस फंक्शनल करना है, उसके लिए जो जो सर्जरीज हम करते हैं उसको हम रिकंस्ट्रक्टिव सर्जरीज कहते हैं।
हम्म हम्म।
और उसमें कुछ जगह पे माइक्रोस्कोपिकली रिपेयर करने की ज़रूरत पड़ती है तो उसको माइक्रो सर्जरी कहते हैं। तो इस तरीके से ये रिकंस्ट्रक्टिव सर्जरी है, उसका रोल अपने बॉडी में बाहर के जो भी पार्ट्स है उसको फंक्शनली वापस रिस्टोर करने का उसका हेतु रहता है।
हम्म।
इसमें अलग-अलग बहुत तरह की सर्जरीज रहते हैं। हम आ, हम देखते हैं कि काफ़ी बार कुछ एक्सीडेंट होता है, उसके बाद स्किन पे कहीं ना कहीं चोट लगती है, स्किन इंजर होती है। काफ़ी बार ऐसा भी होता है कि जब चोट ज़्यादा है तो वहाँ पे स्किन पूरी ही निकल जाती है उस पार्ट से। कभी ये जो स्किन का निकलना है वो सिर्फ ऊपर के हिस्से से होता है। कभी ऐसा होता है कि स्किन और उसके साथ अंदर के मसल्स है, फैट है वगैरह, वो पार्ट्स भी डैमेज होते हैं। तो इस तरीके से जब ये स्किन चोट लगती है, स्किन लॉस होती है, या तो स्किन के साथ अंदर के जो मांसपेशियां हैं वो जब भी लॉस होता है, तो ऐसे केसेस में हमें रिकंस्ट्रक्टिव प्लास्टिक सर्जरी करने की ज़रूरत पड़ती है। आ, कुछ हम एग्जाम्पल के द्वारा हम ये समझने की कोशिश करें तो हमें पता है कि आ, कभी बच्चे खेलते हैं और उनको खेलते खेलते चोट लगती है, कहीं ना कहीं स्किन कट हो जाती है, तो ऐसे केसेस में जो हमें रिकंस्ट्रक्शन करना है तो उससे प्लास्टिक सर्जन क्या कर सकते हैं, तो वहाँ पे जो चोट लगने के बाद जो निशान आना है वो निशान कम से कम आए, कम से कम दिखे, उस उस पर्पज़ से प्लास्टिक सर्जन बहुत ही वो माइक्रोस्कोपिकली स्टिचेस लेते हैं।
हम्म। हम्म हम्म। हम्म गड्ढा पड़ जाए।
तो ये एक रिकंस्ट्रक्टिव सर्जरी का एक टाइप है। वैसे ही कुछ फिंगर्स में इंजरी जब होती है, स्किन वहाँ पे कट होती है, आ, ऐसे केसेस में भी जब नॉर्मल सर्जरी से वहाँ पे रिपेयर किया जाता है तो वो डैमेज होके वहाँ पे आ, वो ख़राब होने के चांसेस ज़्यादा रहते हैं, क्योंकि उसमें फिंगर टिप इंजरीज में आ, जो ब्लड सर्कुलेशन है वो बहुत ही कॉम्प्रोमाइज़ होता है।
हम्म हम्म हम्म।
ऐसे केसेस में वहाँ पे ब्लड सर्कुलेशन मेंटेन करके उसको जो स्टिचेस लेने हैं वो जो फाइन वर्क है वो प्लास्टिक सर्जन करते हैं। वैसे अलग अलग जो लिम्स है, अपने चेस्ट है, पैर का हिस्सा है, जहाँ पे जो मेजर एक्सीडेंट होते हैं उसमें स्किन कट होने के अलावा स्किन लॉस होता है, जिसमें कुछ पार्ट में से जो स्किन है वो पूरी निकल जाती है या तो वो क्रश होके ख़राब हो गई होती है, उसके साथ में अंदर का मांस है वो भी ख़राब हो जाता है। ऐसे केसेस में प्लास्टिक सर्जन का जो रोल है वो बहुत ही इम्पोर्टेंट और कंपलसरी हो जाता है। ऐसे केसेस में जब प्लास्टिक सर्जन शुरू से ही जब पहली सर्जरी से इन्वॉल्व होते हैं तो हम उसमें जो डैमेज हुई है स्किन उसको प्रॉपर क्लीन करना वो बहुत ज़रूरी रहता है।
हम्म
इसको हम डेब्राइडमेंट कहते हैं, जिसमें जो डस्ट मिट्टी वगैरह जो भी अंदर गया है उसको थरली क्लीन करना चाहिए। अगर वो पहली सर्जरी में अगर वो क्लीनिंग नहीं होता है तो वो इन्फेक्शन है वो धीरे धीरे ब्लड में स्प्रेड हो जाता है। तो ये इसका रिकंस्ट्रक्टिव सर्जरी का बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट है जब कोई भी तरह की चोट लगती है तो। और उसके बाद वहाँ पे क्या लॉस है उस हिसाब से उसमें रिकंस्ट्रक्शन के द्वारा हम वो पार्ट है वो उसको वापस रिस्टोर कर सकते हैं और वो स्किन ग्राफ्टिंग या तो फ्लैप सर्जरी के द्वारा करते हैं। ये जो एग्जाम्पल है वो ट्रोमा सर्जरी का है, जो ट्रोमा में रिकंस्ट्रक्टिव सर्जरीज होती है। उसके अलावा और भी कई सारी कंडीशंस है जिसमें स्किन लॉस होता है, स्किन डैमेज होती है। आ, कुछ एग्जाम्पल के द्वारा हम समझे कि जब डायबिटीज़ में जब पैर में तकलीफ होती है तो हमें पता है कि डायबिटीज़ में जो पैर में कुछ भी जख्म हुआ तो उसमें हील होने में बहुत ही टाइम लग जाता है, क्योंकि वो बेसिकली जो हीलिंग का जो नेचर है वो डायबिटीज़ की वजह से बहुत ही स्लो हो जाता है।
हम्म हम्म। स्लो हो जाता है।
तो ऐसे केसेस में जब हम सिर्फ ड्रेसिंग वहाँ पे कराते रहते हैं और उससे हम चाहते हैं कि वहाँ पे हीलिंग हो जाए, तो वैसे वो महीनों तक सालों तक उसमें कुछ हीलिंग होता नहीं है।
हम्म।
तो ये जो केसेस है जिसमें प्लास्टिक सर्जन का बहुत ही महत्वपूर्ण रोल है।
हम्म हम्म।
मैं उसमें क्या कर सकता हूँ? उसमें मैं उसको जो पैर में स्किन ख़राब हुई है, अंदर की मांसपेशी ख़राब हुई है, उसको बहुत अच्छे से प्रॉपरली माइक्रोस्कोप में पूरा क्लीन करते हैं ताकि वहाँ पे कोई भी इन्फेक्शन का जो छोटा सा पार्ट है वो भी ना बचे और उसको पूरा क्लीन करके हम रिमूव कर देते हैं। और उसके बाद वहाँ पे जो पार्ट हमने रिमूव किया है उसको रिस्टोर करना पड़ता है, जैसे कि वो स्किन रिमूव की है, अंदर के मसल्स भी रिमूव करने पड़े हैं कई बार, तो ये जो स्ट्रक्चर्स है उसको हम रिस्टोर करते हैं, वो स्किन ग्राफ्टिंग या तो फ्लैप सर्जरी के द्वारा उसको हम रिस्टोर कर सकते हैं। ऐसे आ, कुछ केसेस रहते हैं जिसमें बहुत लंबे समय तक आराम करने की वजह से, जैसे आईसीयू में पेशेंट्स रहते हैं बहुत लंबे टाइम तक, तो उसमें भी स्किन जो बैक की स्किन है वो ख़राब हो जाती है, कांस्टेंट प्रेशर की वजह से वहाँ पे वो ब्लैकनिंग हो जाता है, जख्म बनता है।
हम्म हम्म।
ऐसे केसेस है जिसको हम बेड सोर कहते हैं।
हम्म
ऐसे केसेस में प्लास्टिक सर्जन है जो उसको पूरा क्लीन करके वहाँ पे जो आजू बाजू से जो स्किन है, अवेलेबल स्किन है, वहाँ से एक स्किन फ्लैप क्रिएट करके उसको क्लोज करते हैं और उसको रिस्टोर करते हैं। ऐसे कुछ कैंसर के केसेस भी रहते हैं जिसमें स्किन है, मसल्स है, बोन है, वो रिमूव करने की ज़रूरत पड़ती है।
हम्म।
जैसे जो बहुत कॉमनली आजकल हम देखते हैं वो दांतों जबड़े का जबड़े का कैंसर है, जिसमें जबड़ा रिमूव करना पड़ता है, अंदर की जो स्किन है, बाहर की स्किन है, वो भी कई बार रिमूव करनी पड़ती है।
हम्म हम्म हम्म।
तो ये जो है उसको वापस हमें रिस्टोर रिकंस्ट्रक्ट करना है तो वो प्लास्टिक प्लास्टिक सर्जरी के द्वारा हम शरीर के दूसरे हिस्से से स्किन फ्लैप लेके उसको कवर कर सकते हैं। जब वहाँ पे मसल्स की ज़रूरत है तो मसल्स लेके कवर कर सकते हैं, और अगर बोन वहाँ से निकाला हुआ है तो शरीर के और हिस्सों से हम उसका फंक्शन कॉम्प्रोमाइज़ ना हो ऐसा तरीके से वहाँ से बोन भी लेके वहाँ पे रिकंस्ट्रक्ट करते हैं। तो ये अलग अलग प्रकार है जिससे हम रिकंस्ट्रक्टिव माइक्रो सर्जरी कर सकते हैं। और कुछ केसेस ऐसे रहते हैं कि जिसमें अपने बॉडी के पार्ट से वो पूरे कट होके अलग हो जाते हैं, तो ऐसे जो केसेस है उसमें सबसे पहले प्लास्टिक सर्जन के पास पहुंचना चाहिए और वो भी बहुत ही समय सर पहुंचना चाहिए, क्योंकि ऐसे जो बॉडी से सेपरेट हुए पार्ट्स है उसको हम कुछ घंटों में अगर प्रॉपर उसको जोड़ नहीं सकते हैं, वहाँ पे वापस उसका ब्लड फ्लो है वो चालू नहीं कर सकते हैं, तो वो है वो परमानेंटली डाई हो जाते हैं, वो परमानेंटली लॉस रहता है।
हम्म। जोड़ न दे। हम्म। जैसे शुरू करना है। हम्म। हम्म जैसे अंगुली अंगुली कट जाती है, उंगली कट जाती है।
जी जी, जैसे मशीन इंजरीज है तो ये मशीन इंजरीज के लिए हमें मशीन में जब भी फिंगर क्रश हो जाती है, कट हो जाती है, तब उसको एक पॉलीथीन बैग में डालना चाहिए।
हम्म।
वो पॉलीथीन बैग को जो आइस क्यूब्स है, बर्फ़ है, उसके बीच में रखना चाहिए और उसको बॉक्स में रख के आपको तुरंत जल्दी से जल्दी प्लास्टिक सर्जन के पास पहुंचना चाहिए, ताकि सर्जन है वो उसको पूरा क्लीन करके वहाँ पे खून की नसें है, चेता नसें है, मसल्स है, उसको प्रॉपर जोड़ के, हड्डी को जोड़ के वहाँ पे वापस वो फिंगर को चालू कर सकते हैं।
हम्म हम्म। सब जोड़ दे। हम्म।
बहुत ही सही बताया सर आपने, और बहुत बहुत बड़ी बातें की है कि प्लास्टिक सर्जन क्या क्या कर सकते हैं। प्लास्टिक सर्जन है जो एक जगह से चमड़ी निकाल के दूसरी जगह जहाँ चमड़ी बिल्कुल डिस्ट्रॉय हो गई है, जहाँ पूरा नुकसान हो गया चमड़ी का, मसल का या तो फैट का जो नुकसान हुआ है, उन सबको भरने के लिए अपने ही शरीर से कहीं से निकाल के उसको फिर से जोड़ देते हैं। और, और जो स्टिचेज, जो माइक्रो स्टिचेज उसने बताया, क्या हम लोग मानते, हम, हमने देखा है कि पुराने ज़माने में क्या होता था, हमारे शरीर पे कहीं ऐसे निशान दिखते थे, कोई पूछता था कि ये क्या है तो बोलता था कि मैं पंद्रह साल पहले गिर गया था, जब मैंने ये स्टिचेज लगवाए थे उसका निशान दूर से दिखता, दिखते थे, हमारे जो स्टिच थे उसके निशान जो टाँके लेते थे। आज ऐसा हुआ है कि प्लास्टिक सर्जन आ, आ गए हैं तो ये बहुत ही कम दिखने लगे, या तो नहीं भी दिखते हैं या तो बहुत नज़दीक जाने पे थोड़े से दिखते हैं। तो ये सब फ़ायदा प्लास्टिक सर्जन की सर्जरी से होता है और बहुत ही विस्तार से साहब ने हमको समझाया। साहब आज दूसरा एक सवाल है कि कई बार लोग हैंड सर्जरी में भी प्लास्टिक सर्जरी का ज़्यादातर उपयोग करते हैं, तो ये जो हैंड सर्जरी है वो कौन-कौन सी इंजरी में हैंड सर्जरी की ज़रूरत पड़ती है सर, इसके बारे में बताइए।
जी, हम हैंड सर्जरी में ऐसा समझते हैं कि हमारे जो हाथ का पंजा है वो मतलब हैंड है, लेकिन जो medical point of view hand मतलब अपना जो पूरा हाथ है तो उसको हम हैंड कहते हैं। तो हैंड सर्जरी है वो हैंड में जो भी डिफॉर्मिटीज़ है, ये ट्रोमा की वजह से है, ये जन्मजात भी है, ये कोई भी तरीके से जो डिफॉर्मिटी हुई है उसको वापस रिकंस्ट्रक्ट करने के लिए, उसका फंक्शन है वापस चालू करने के लिए हैंड सर्जरी की ज़रूरत पड़ती है।
हम्म। पड़ती है।
जिसमें जैसे हमने रिकंस्ट्रक्टिव सर्जरी में देखा कि उसमें स्किन इंजरी है, स्किन लॉस है, ये हो सकता है, वैसे केसेस में तो ज़रूरत पड़ती है। उसके अलावा स्पेसिफिकली हम हैंड में देखें तो उसमें एक तो है मसल्स है जो बहुत ही इम्पोर्टेंट पार्ट है हाथ का, दूसरा इम्पोर्टेंट पार्ट है वो नर्व्स है जिसको हम चेता तंतु बोलेंगे, चेता नसें बोलेंगे। और तीसरा इम्पोर्टेंट जो पार्ट है वो खून की नसें और ब्लड वेसल्स जिसको हम कहते हैं, ये ब्लड वेसल्स रहता है।
हम्म, हम्म। छोटी छोटी नली।
तो हैंड इंजरीज या तो हैंड सर्जरी जो हम करते हैं उसमें इसमें से कोई भी पार्ट जो डैमेज हुआ है, या तो मसल्स स्किन के साथ मसल्स कटे हैं, मसल्स के अंत में जो मूवमेंट के लिए उंगलियों में जो रहते हैं वो टेंडन्स का पार्ट जो कटा है, मसल्स को चलाने वाली जो चेता नसें हैं वो कटी है, या तो हाथ में अंत तक जो खून ले जानी और ले लेके आने वाली जो नसें हैं वो कटी होती है। तो ऐसे केसेस में हमें चोट के टाइम पे ही उसका सही निदान और उसकी सारवार होना वो बहुत ही ज़रूरी रहता है, क्योंकि इसमें जो शुरू में की हुई ट्रीटमेंट है तभी हमें उसका फंक्शनल रिजल्ट मिलता है। अगर हम उसको पहले से उसको हम ट्रीट नहीं करेंगे, अगर हम उसको डिटेक्ट नहीं कर पाएंगे तो वो हाथ का वो पार्ट है वो कायम के लिए लाइफ टाइम वहाँ पे वो डिसेबल्ड हो जाता है।
हम्म हम्म। हाँ,
और और हम जानते हैं कि हाथ में आ, हमारा अंगूठा है, हमारी सारी फिंगर्स है, उसका जो फंक्शन है वो अपने रोज़ बरोज़ के जीवन में, अपने जो प्रोफेशनल लाइफ में हम जो भी काम करते हैं उसमें हर जगह पे ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है।
बड़ा नुकसान होता है। हम्म। जरूरी बनता है।
इसलिए मैं सबसे पहले ये कन्वे करना चाहता हूँ कि हाथ की कोई भी ईजा हो, छोटी सी छोटी भी इंजरी है, उसको हमें निग्लेक्ट नहीं करना चाहिए, क्योंकि हमें बाहर से सिर्फ लगता है कि वो तो सिर्फ वहाँ पे स्किन कटी है, लेकिन उसमें हो सकता है कि अंदर के मसल्स कटे होते हैं, अंदर के टेंडन्स कटे होते हैं, चेता नसें कटी है, खून की नसें कट गई है। और अगर उसको हम पहले ही दिन पे अगर उसको रिपेयर नहीं करेंगे तो कुछ टाइम जाने के बाद, कुछ दिन के बाद भी उसको रिपेयर करना पॉसिबल नहीं है। अगर उसको बाद में रिपेयर करना करने जाते हैं तो उसमें जो रिजल्ट पहले दिन पे हमें मिलता है वो रिजल्ट भी पॉसिबल नहीं है, और उसमें जो खर्च होता है जो वो भी काफ़ी बढ़ सकता है। तो ये इस वजह से जब भी हाथ में छोटी सी छोटी इंजरी है तब भी प्लास्टिक सर्जन को एक बार ओपिनियन लेके दिखाना ये बहुत ज़रूरी है। और उसमें जो हमारा अप्रोच रहता है वो multi disciplinary, multi speciality approach रहता है, जिसमें अलग अलग स्पेशलिटी, जैसे कि कुछ इसमें हड्डी की इंजरी है तो उसमें जो ऑर्थोपेडिक सर्जन है उसको साथ में इन्वॉल्व करते हैं। सॉफ्ट टिश्यू इंजरी है, जब भी मांसपेशियों की इंजरी है तब प्लास्टिक सर्जन की तरह मैं इन्वॉल्व होता हूँ, और ऐसे केसेस में हम टीम अप्रोच से उसको पूरा रिस्टोर करते हैं, उसका फंक्शन है वो वापस अच्छे से नॉर्मल हो, इस तरीके से हम कोशिश करते हैं। तो ये इस तरीके की हैंड इंजरीज है, उसमें सबसे पहले प्लास्टिक सर्जन, ऑर्थोपेडिक सर्जन को इन्वॉल्व करना बहुत ज़रूरी रहता है।
बहुत ही सही बताया सर आपने। ये जो हैंड सर्जरी है और ये जो हैंड है वो अपने कार्य के लिए, अपने काम करने का सबसे बहुत इम्पोर्टेंट हमारा ऑर्गन है। हमारा हाथ, बिना हाथ तो हम कुछ कर नहीं सकते, ऐसा ही भी हम समझते हैं। इसलिए ये सर्जरी बहुत ही बहुत ही इसमें महत्व रखती है। प्लास्टिक सर्जरी में हैंड में कहीं भी अगर डैमेज है तो प्लास्टिक सर्जन उसमें सबसे अच्छी से अच्छी ट्रीटमेंट दे सकते हैं। सर आपने बताया था जो जुदे जुदे टाइप्स बताए थे उसमें मैक्सिलो फेशियल सर्जरी के बारे में आप बता रहे थे, तो ये जो मैक्सिलो फेशियल सर्जरी है वो क्या है और उस ये सर्जरी के लिए कब आ, कि, इसकी कब ज़रूरत पड़ती है और उसका क्या महत्व है और प्लास्टिक सर्जन को कब इसमें बताना चाहिए, इसके बारे में आप आ, हमको बताएंगे।
जी, ये मैक्सिलोफेशियल मतलब कि जो चेहरे की हड्डियाँ हैं उसमें जब भी कोई भी तरह की डिफॉर्मिटी है, उसमें कोई भी तरह की खोड़ है, इंजरी है, जब भी आ, अपने फेस के जो बोन है वो एक्सीडेंट में डैमेज होते हैं तो उस टाइम पे जो बोन को जो रिकंस्ट्रक्ट करते हैं वो प्लास्टिक सर्जन कर सकते हैं। जिसमें शुरू से हम शुरू देखें तो फोरहेड का बोन है, फिर आइज़ के आजू बाजू जो बोन रहते हैं, नेज़ल बोन, नाक का जो बोन है, फिर यहाँ पे अपना जो जो बोन है, अपर जो और लोअर जो, ऊपर का जबड़ा और लोअर जबड़ा, तो ये दोनों जो जोज है उसको जब भी चोट लगती है वहाँ पे फ्रैक्चर्स होते हैं, वो फ्रैक्चर्स को प्रॉपरली हम अगर रिकंस्ट्रक्ट नहीं करते हैं तो चेहरा शेप से बिगड़ जाता है, उससे भी ज़्यादा चेहरा फंक्शन से बिगड़ जाता है, क्योंकि जो सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट है अपना वो च्यूइंग है, तो खाना है।
हम्म। चेहरा बिगड़ जाता है। हम्म हम्म हम्म। फ़ंक्शन, हाँ, खाना।
तो जब ये फ्रैक्चर डैमेज फ्रैक्चर होते हैं, जब बोन डैमेज होते हैं, उसको हम वापस रिस्टोर नहीं करेंगे तो वहाँ पे जो चबाने में लाइफ टाइम प्रॉब्लम रह जाते हैं।
हम्म। हम्म। रह जाता है,
और जब भी ये बोन है वो प्रॉपर अलाइनमेंट में नहीं है तो वहाँ पे शेप भी बहुत ख़राब हो सकता है।
हो सकता है, यस।
तो इस तरीके से जब भी चेहरे का कोई भी फ्रैक्चर है तो वो ट्रीटमेंट है वो बहुत ही बारीकाई से, बहुत जेंटलनेस से वहाँ पे करनी पड़ती है, जो प्लास्टिक सर्जन करते हैं। इसको हम मैक्सिलोफेशियल सर्जरीज कहते हैं।
बहुत ही अच्छी तरह से बताया मैक्सिलोफेशियल सर्जरी, जो हमारा चेहरा फिर से वही चेहरा जो हमारा पुराना चेहरा था वही हम प्राप्त कर सकते हैं। और जो खाने पीने में अगर है, ये इसमें इंजरी हुई है, फेस में इंजरी, तो खाने पीने में जो दिक्कत हमको बाद में हो, हो सकती है वो ये प्लास्टिक सर्जरी से नहीं होगी और हम पुनः अपना चेहरा प्राप्त कर सकते हैं। सर, मुझे जानना है कि आप प्लास्टिक सर्जरी के बारे में आपने इतना सब बताया है कि इसमें बहुत ही फ़ायदे हैं, लेकिन वैसे सुना है कि प्लास्टिक सर्जरी महंगी भी बहुत है और उसमें मेडिक्लेम भी नहीं मिलता है, तो ऐसा हमने सुना है, तो क्या ये सही है कि मेडिक्लेम प्लास्टिक सर्जरी में नहीं मिलता है सर जी?
जी, आ, आ, मैंने जैसे बताया कि प्लास्टिक सर्जरी में बहुत अलग अलग तरह की सर्जरीज रहती है, जिसमें एक पार्ट है वो कॉस्मेटिक सर्जरी है जो लुक एनहेंसमेंट को लिए आ, को लेकर की जाती है, जिसमें हम जो बॉडी के अपने पार्ट्स है उसको और ज़्यादा सुंदर और ब्यूटीफुल बने और अट्रैक्टिव दिखे वैसे उसको शेपिंग शेपिंग करते हैं।
हम्म। हम्म।
तो ये जो कॉस्मेटिक सर्जरीज है वो मेडिक्लेम में कवर नहीं होती है, लेकिन उसके अलावा जो बहुत प्रकार की कॉस्मेटिक जो रिकंस्ट्रक्टिव सर्जरीज है जो मैंने बताया, जिसमें बर्न्स सर्जरीज है, जिसमें हैंड सर्जरीज है, जिसमें एक रिकंस्ट्रक्टिव माइक्रोवास्कुलर सर्जरीज है, जिसमें मैक्सिलोफेशियल सर्जरीज है, ये सब तरह की रिकंस्ट्रक्टिव प्लास्टिक सर्जरीज है वो बिल्कुल मेडिक्लेम में कवर होती है।
दूसरा आपका जो प्रश्न है कि प्लास्टिक सर्जरी बहुत महंगी होती है। एक्चुअली प्लास्टिक सर्जरी जो दुनिया में जहाँ जहाँ पे होती है उसमें जो भारत है वो ऐसा देश है जहाँ वो बहुत ही कम कॉस्ट में की जाती है और इसी वजह से हमारे यहाँ पे जो फॉरेनर्स, एनआरआईज जो है वो सिर्फ सर्जरी के लिए यहाँ पे आते हैं।
ठीक। हम्म। फॉरेनर्स आते हैं। हम्म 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 बहुत ही बहुत बहुत सही बताया सर। प्लास्टिक सर्जरी इतनी महंगी नहीं है जितनी हम मानते हैं और हिंदुस्तान के बाहर तो बहुत महंगी है, इससे यहाँ बहुत सस्ती है। और दूसरी बात है कि इसमें हमको पूरा ही मेडिक्लेम मिलता है। हमने जो मेडिक्लेम लिया है वो ऐसा नहीं है कि प्लास्टिक सर्जरी में नहीं मिलता है, उसमें भी हमारा पूरा मेडिक्लेम हमें मिल जाता है। सर दूसरा ये बताना है कि ये प्लास्टिक सर्जरी प्लास्टिक सर्जरी हम करते हैं तो इसमें कौन सा प्लास्टिक यूज़ किया जाता है, कि ये प्लास्टिक सर्जरी में प्लास्टिक यूज़ किया जाता है या नहीं किया जाता है, तो क्यों हम इसे प्लास्टिक सर्जरी कहते हैं?
एक्चुअली ये प्लास्टिक जो वर्ड है वो इसमें जो रियली प्लास्टिक सर्जरी में जो है उसका मीनिंग है प्लास्टिकोज, ये ग्रीक वर्ड है जिसका मीनिंग होता है मोल्ड करना, शेप करना।
बेंड करना, मोल्ड करना, हम्म।
तो प्लास्टिक सर्जरी ये इस प्लास्टिकोज वर्ड से आया है कि जिसका मीनिंग है कि हम बॉडी के जो बाहर के पार्ट्स है जिसको हम मोल्ड करना है, जिसमें हमें उसको शेप में, दिखने में, फंक्शन में हमें मोल्ड करके उसका सही तरीके से रिस्टोर करना है, तो ये जो सब सर्जरीज रहती है उसको प्लास्टिक सर्जरी कहते हैं।
इसमें कोई प्लास्टिक का यूज़ नहीं किया जाता।
इसमें कोई प्लास्टिक का यूज़ नहीं होता है।
और सुना है सर प्लास्टिक सर्जरी करने प्लास्टिक सर्जरी करवा करवा के हम अपना चेहरा भी बदल सकते हैं, या कोई कोई जवान है, कोई युवान है, या तो कोई गर्ल है, बॉय है, तो उसको कोई हीरो या हीरोइन जैसा दिखना है तो अपना प्लास्टिक सर्जरी करवा के अपना चेहरा बदल सकता है, ऐसा भी सुना है, तो क्या ये सही है सर?
प्लास्टिक सर्जरी के द्वारा जो हमारा जो भी चेहरा है उसको हम काफ़ी सुंदर बना सकते हैं, ये सही है, लेकिन बिल्कुल बदल सकते हैं ये गलतफहमी है।
हम्म हम्म।
जैसे कि आ, कोई बहुत ही सुंदर है लेकिन उसका नाक है उसका शेप प्रॉपर नहीं है और वो चेहरे पे प्रॉपर अच्छा दिखता नहीं है, तो ऐसे केसेस में हम ऐसा जो भी पार्ट है जो वहाँ पे सुंदरता है उसको कम करता है, ऐसे पार्ट को हम प्रॉपर शेप दे के उसको काफ़ी ब्यूटीफुल बना सकते हैं और इस तरीके से हम चेहरे को अच्छा बना सकते हैं और ये प्लास्टिक सर्जरी से पॉसिबल है।
बहुत ही सही बताया है। प्लास्टिक सर्जरी से चेहरा तो शायद नहीं बदल सकते, लेकिन जहाँ पर हमको हमारी ब्यूटी में जो हमें अवरोध रूप होते हैं उनको हम निकाल के हमारी ब्यूटी को बढ़ा सकते हैं। दूसरी बात सर, प्लास्टिक सर्जरी अगर हम करवाते हैं तो निशान रह जाते हैं उसमें, प्लास्टिक सर्जरी में कहीं कहीं उसके जो धब्बे या तो निशान या तो पॉइंट्स रह जाते हैं, तो ये भी सही बात है कि गलत बात है?
जी, प्लास्टिक सर्जरी के बाद भी निशान तो स्कार निशान तो रहते ही है, लेकिन जो नॉर्मल सर्जरी है उसमें जो निशान रहते हैं वो बहुत ही ज़्यादा रहते हैं, जो बहुत दिखते हैं।
स्कार,
और प्लास्टिक सर्जरी के बाद जो निशान रहते हैं वो बहुत ही कम दिखते हैं, बहुत हम नज़दीकी से दिखेंगे तो ही वो दिखेंगे, इतने वो कम दिखते हैं। और उसका रीज़न ये है कि जो प्लास्टिक सर्जरी की जाती है वो बहुत ही बारीक थ्रेड्स से की जाती है और वो भी माइक्रोस्कोप में की जाती है, इस वजह से वो बहुत ही कम दिखते हैं।
बहुत सही बताया सर। तो ये प्लास्टिक सर्जरी में निशान रहते भी है तो बहुत कम रहते हैं, दिखते नहीं है। अंत में सर आपको मुझे ये पूछना है, ये मेरा अंतिम सवाल है और साथ साथ ये सवाल के जवाब के साथ प्लास्टिक सर्जरी के जो भी फायदे हैं वो भी आप बता देंगे। सर सुना है कि जो स्किन स्पेशलिस्ट डर्मेटोलॉजिस्ट जो होते हैं वो चमड़े के डॉक्टर होते हैं और ये जो प्लास्टिक सर्जन है वो भी ज़्यादा स्किन पे ही काम करते हैं, स्किन के ऊपर ही काम करते हैं। तो ये जो डर्मेटोलॉजिस्ट है, स्किन स्पेशलिस्ट और प्लास्टिक सर्जन, क्या दोनों को समान समझे या दोनों में कोई तफावत है सर?
जी, काफ़ी लोगों को ये लगता है कि प्लास्टिक सर्जन है तो वो भी एक स्किन के ही डॉक्टर है और डर्मेटोलॉजिस्ट है वो भी स्किन के डॉक्टर है, लेकिन वो दोनों में बहुत ही अंतर है। जो डर्मेटोलॉजिस्ट है वो स्किन में जो मेडिकल ट्रीटमेंट्स रहती है, जो दवाइयाँ वगैरह रहता है स्किन के लिए, उसके एक्सपर्ट है। और प्लास्टिक सर्जन है वो ना सिर्फ स्किन लेकिन उसके अलावा भी जो अपने बाहर के जो बॉडी पार्ट्स है वो सारे ही अलग अलग पार्ट्स के ऊपर जो भी तरह की सर्जरी करके हम उसको अच्छा से फंक्शनली या लुक में हम अच्छा कर सकते हैं, वो प्लास्टिक सर्जन करते हैं। और दोनों के जो स्टडी है उसमें भी बहुत ही अंतर रहता है। जो डर्मेटोलॉजिस्ट है वो एम बी बी एस के बाद तीन साल तक एम डी में स्टडी करते हैं और प्लास्टिक सर्जन जो बनते हैं वो एम बी बी एस के बाद तीन साल जनरल सर्जरी या तो ऑर्थोपेडिक सर्जरी में काम करते हैं। उसके ये तीन साल के एक्सपीरियंस के, जनरल एक्सपीरियंस, सर्जिकल एक्सपीरियंस के बाद और तीन साल वो सिर्फ प्लास्टिक सर्जरी के लिए ट्रेनिंग लेते हैं। और इस तरीके से ऑलमोस्ट बारह ट्वेल्थ स्टैंडर्ड के बाद, बारहवीं के बाद ऑलमोस्ट ग्यारह से बारह साल का जो स्टडी रहता है वो उनका सर्जिकल फील्ड में रहता है और ऐसे वो सर्जरी करते हैं।
हम्म बहुत बहुत ही आभार डॉक्टर साहब, आज हमारे ये REALNETWORKSURAT.COM के स्टूडियो में आप आए। तो ये थे डॉक्टर सिद्धार्थ भाई सखिया, हमारे SURAT शहर के बहुत ही जाने माने, बहुत ही जो जिस नामांकित जिसे डॉक्टर कहते हैं, सुपर स्पेशलिस्ट डॉक्टर जिसे कहते हैं, वो डॉक्टर सिद्धार्थ भाई सखिया साहब आज हमारे बीच में आए थे और प्लास्टिक सर्जरी के बारे में हमें बहुत सारी बातें उसने बनाई है। फिर से हम उसका आभार व्यक्त करते हैं। खूब खूब धन्यवाद सर आपका। फिर मिलेंगे अगले शुक्रवार को कोई नए डॉक्टर के साथ, कोई नया, कोई नई बीमारी के साथ। तब तक हमें आज्ञा दीजिए। नमस्कार।